हेलो एवरीवन, नमस्कार। मेरा नाम gagan singh meena है और इस इस वर्ष यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में मुझे 120वीं रैंक मिली है। इस एग्ज़ाम में सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट ये हो रहता है कि आप कौन-कौन सी बुक पढ़ते हो और आपकी बुक कौन-कौन सी होनी चाहिए। तो मैंने अपनी जो प्रिपरेशन के ड्यूरेशन में कौन-कौन सी booklist पढ़ी थी उनके संबंध में आपसे मैं चर्चा करूंगा, क्योंकि जो मेरा ऑप्शनल सब्जेक्ट था वो मैथमेटिक्स था और जनरल स्टडीज़ में जो मेरा मीडियम था वो Hindi Medium था। तो मेरी जो पूरी लगभग प्रिपरेशन थी वो स्टैंडर्ड बुकों के ऊपर ज़्यादा ज़्यादा डिपेंड थी, क्योंकि मैंने कहीं भी जो एक क्लासरूम कोचिंग मैंने कहीं भी लिया नहीं था। तो मेरी जो कौन-कौन सी booklist रही थी उसके संबंध में आपसे मैं बात करूंगा। तो आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन का एजेंडा है कि प्रीलिम्स के लिए कौन-कौन सी booklist होनी चाहिए, मेंस के लिए किस तरीके की booklist होनी चाहिए, और जो हम, हम आंसर राइटिंग करते हैं उस आंसर राइटिंग में हम किस तरीके से आंसर राइटिंग करें, डेली आंसर राइटिंग हम कैसे करें, और उसके अलावा हम मंथली आंसर राइटिंग या फिर हम वीकली आंसर राइटिंग कर सकते हैं। इसके साथ साथ ही हम जो प्रैक्टिस पेपर है उस प्रैक्टिस पेपर को हम किस तरीके से करें, तो उसके संबंध में हम आज डिटेल से चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ ही जैसे ये, ये कुछ एक जो मेरा जो से, से, सेशन है जो Unacademy प्लस के ऊपर आने वाला है, आप इसको देख सकते हो। इसके साथ ही अब हम स्टार्ट करते हैं कि जो हमारी प्रीलिम्स है, प्रीलिम्स के लिए booklist कौन-कौन सी होगी। तो प्रीलिम्स के लिए जनरली जैसे अब आपको सिलेबस लगभग पूरा पता ही है कि Polity है, तीन इसमें हिस्ट्री के पार्ट्स है, Art and Culture है, Economy, Geography, Environment, Science and Technology है, और इसके साथ साथ ही Current Affairs है। तो पहले हम एक बार देख लेते हैं कि किस किस तरीके से जो मेरी booklist थी, और उन सबसे महत्वपूर्ण ये है कि आपको बुक तो लगभग पता ही रहती है, लेकिन उनका आपको किस किस तरीके से बुक का यूज़ करना है वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो हाँ, हमारी मेरी जो booklist थी, जैसे मैंने लक्ष्मी Polity के लिए सब लोग पढ़ते हैं लक्ष्मीकांत, तो मैंने भी Polity के लिए लक्ष्मीकांत ही बुक को पढ़ा था। तो Polity में मेरी जो बुक थी वो लक्ष्मीकांत थी, लेकिन लक्ष्मीकांत को हमें किस तरीके से यूज़ करना ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस है। लक्ष्मीकांत जो बुक है इसमें जो सारे चैप्टर से एक इकोनॉमी जो हमारे सारे चैप्टर है Polity के इसमें दिए हुए हैं, लेकिन ज़्यादातर एस्पिरेंट्स के मन में ये डाउट रहता है कि यार Polity के लिए हमें लक्ष्मीकांत सफिशिएंट है या लक्ष्मीकांत के अलावा हमें जो दूसरी है और बुक भी पढ़नी चाहिए। जैसे काफ़ी लोग डी डी बसु इन सब का बोलते हैं, काफ़ी लोग NCERT का बोलते हैं। तो मेरा ये था कि मैंने Polity के लिए प्रीलिम्स के लिए तो केवल लक्ष्मीकांत को ही पढ़ा था, बाकी जो मेंस के लिए मेंस के लिए मैंने जो कुछ बुक थी और कुछ और बुक को या फिर कुछ जो और रिसोर्स थे उनको भी रेफर किया था। तो वो वाला सेक्शन में तो मेंस का एक बार जिक्र करूंगा कि मेंस में मैंने क्या-क्या पढ़ा तैयार किया था, तो उसके संबंध में भी मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो पहला है कि लक्ष्मीकांत। तो लक्ष्मीकांत को आप अच्छे से रीडिंग करनी है, और ख़ुद में ही लक्ष्मीकांत के बारे में एक डाउट ये भी रहता है कि इसमें जो नोट्स बनाए या फिर नहीं बनाए, क्योंकि जो लक्ष्मीकांत है उसमें लगभग 800-900 पेज दिए हुए हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि लक्ष्मीकांत एक अपने आप में ही नोट्स है, उसमें जो जितने भी सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं वो एक नोट्स फॉर्मेट में है, उसी में आप अंडरलाइन है वो अंडरलाइन कर सकते हो। इसके साथ साथ ही इसमें एक दिक्कत ये भी आती है कि जब हम लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं तो उसमें काफ़ी सही नई नई चीज़ ऐड होती जाती है।
जैसे मान लो कि मेरे पास फिफ्थ एडिशन था, नया एडिशन सिक्स्थ एडिशन आ गया, तो हम नया एडिशन खरीदने की बजाय हम जो पुराना एडिशन है उसमें जो जो हमारा रिफॉर्म हुआ है उस रिफॉर्म के बारे में हम चेंजेस कर सकते हैं। अब ये लक्ष्मीकांत का हो गया Polity का। Polity में इसके साथ ही जैसे हम नोट्स मेकिंग की और रहती है कि पढ़ना कैसे है लक्ष्मीकांत को, तो मैं क्या कर मैंने क्या किया था कि स्टार्टिंग में लक्ष्मीकांत को आप एक दो बार पढ़ लो। एक दो बार पढ़ने के बाद आप अपना एक दो बार पढ़ने के बाद आप क्या करोगे कि लक्ष्मीकांत में आपकी जो एक हैबिट है वो अपने आप बनती चली जाएगी। और फिर कुछ कुछ टर्म ऐसी होंगी जिनको आप तो जनरली बोलते हैं, उनको आप अंडरलाइन कर लो, या तो आप पेंसिल से कर सकते हो, पेन से कर सकते हो, या फिर किसी जो दूसरा हाईलाइटर है उससे कर सकते हो। एक चीज़ इसमें और किस तरीके से पढ़नी चाहिए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे चैप्टर ऐसे हैं कि जिनमें टर्म कॉमन है। जैसे मान लो कि हम राष्ट्रपति पहले पढ़ा, तो राष्ट्रपति की जो शक्तियाँ है लगभग कुछ मिलती जुलती शक्तियाँ ही ऐसी ही राज्यपाल की है। तो हमें क्या करना चाहिए कि जो राष्ट्रपति के जस्ट बाद हमें राज्यपाल को भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि इससे ये होगा कि एक तो हमारा जो टाइम है वो टाइम अपने आप कम हो जाएगा, और जो दूसरा है कि चीज़ों को समझने में भी हमें आसानी होगी। इसी तरह हम देखें कि जैसे संसद है, तो संसद को अगर हमने एक बार तैयार किया तो उसी की तरह जो राज्य विधानमंडल है वो संसद के जैसा ही है या फिर कुछ थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा ही अलग है। ऐसे ही अगर हमने मुख्यमंत्री पढ़ा तो जैसे प्रधानमंत्री पढ़ा तो उसके बाद हम जस्ट बाद मुख्यमंत्री पढ़ सकते हैं। तो अगर हम इस तरीके से पढ़ेगी जो केंद्र सरकार है उसी के जैसी लगभग राज्य सरकार है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है, तो उस तरीके से अगर हम पढ़ेंगे और चीज़ों को रिलेट करके पढ़ेंगे और एक इंटीग्रेटेड तरीके से पढ़ेंगे तो हमारी काफ़ी चीज़ आसान हो जाती है। एक दूसरी चीज़ और इम्पोर्टेंस है कि हम booklist ऐसा नहीं है कि प्रीलिम्स के लिए अलग से तैयारी कर रहे और मेंस के लिए अलग से तैयारी कर रहे, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस में काफ़ी सारे ऐसे टॉपिक है जो एक साथ है, जैसे लक्ष्मीकांत है, Polity है, हिस्ट्री है, Geography है, Environment है, Art and Culture है। ये सारे टॉपिक ऐसे हैं जहाँ प्रीलिम्स में भी हमको पढ़ने पड़ेंगे और मेंस में भी पढ़ने पड़ेंगे। मेंस में कुछ ऐसे टॉपिक है जो कि हम प्रीलिम्स में पढ़ते हैं लेकिन जो मेंस में नहीं होते, या फिर ऐसे कुछ टॉपिक है जैसे एथिक्स हुआ या फिर डिजास्टर मैनेजमेंट है, वो मेंस में है लेकिन वो प्रीलिम्स में नहीं है। तो ये चीज़ हमें ध्यान देने वाली है। और लक्ष्मीकांत में जैसे काफ़ी सारी बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। अब जैसे मान लो कि हमने संघ लोक सेवा आयोग पढ़ा, उसी के जैसे लगभग राज्य लोक सेवा आयोग है। नेशनल वुमेन राइट्स कमीशन पढ़ा, ऐसे ही राज्य ह्यूमन राइट्स कमीशन है। तो इस तरीके से हमको चीज़ों को कोरिलेट करके पढ़ना है। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि हमें तो पढ़ने में वो टाइम भी कम लगेगा और चीज़ों को फिर आपस में हम कंपेरिजन भी कर सकते हैं। जैसे मान लो कि काफ़ी बार क्वेश्चंस पूछते हैं तो राष्ट्रपति और राज्यपाल की जो शक्तियाँ है, अलग अलग शक्ति, उनके लेके ही हम काफ़ी बार कंफ्यूज हो जाते हैं और प्रीलिम्स में हम क्वेश्चंस गलत कर देंगे। लेकिन जब राष्ट्रपति के जस्ट बाद हम राज्यपाल पढ़ेंगे तो हम दोनों के बीच में डिफरेंस कर पाएंगे कि क्या डिफरेंस है, कैसे राज्यपाल राष्ट्रपति से अलग है, कैसे दोनों की अलग अलग पावर्स अलग है, कौन सी शक्ति है जो राज्यपाल के पास है राष्ट्रपति के पास नहीं है, और कौन सी वे शक्ति है जो राष्ट्रपति के पास है राज्यपाल के पास नहीं है। तो ये चीज़ हमारी कहाँ से आएगी, जब हम इसको लक्ष्मीकांत को एक अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। दूसरा फिर आते हैं हम हिस्ट्री के ऊपर। तो हिस्ट्री के तीन पार्ट है, एक एंशिएंट हिस्ट्री है, मिडाइवल हिस्ट्री है और Modern History है। तो जो मैंने पहले जो एंशिएंट हिस्ट्री और mediaeval हिस्ट्री में जो ओल्ड NCERT है, ओल्ड NCERT एक तो जो रामशरण शर्मा सर की है वो ओल्ड NCERT, वो ओल्ड NCERT को पढ़ा था, तो वहाँ से एक जनरल आइडिया मिल गया कि हाँ इस जो हमारी एंशिएंट हिस्ट्री है उसके अंतर्गत किस किस तरीके के टॉपिक्स है। और इसके साथ ही क्या होता है कि अभी जो हिस्ट्री में हिस्ट्री में काफ़ी सारे जो फैक्चुअल क्वेश्चन है वो पूछे जा रहे हैं, तो उसमें एक एक लाइन के क्वेश्चंस रहते हैं, काफ़ी सारे जो कि कोई कॉइन है उसका नाम पूछ लेते हैं। तो उसके लिए मैंने क्या किया, तो हम जो लूसेंट है, जो लूसेंट की एक बुक आती है जिसको जो और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो दूसरे सारे एस्पिरेंट्स पढ़ते हैं, जिसमें हिस्ट्री, Geography, Polity सारी सब्जेक्ट रहती है, तो उसमें हिस्ट्री के लगभग 30 से 40 पेज है। वो पेज मैंने 4-5 बार उसको अच्छे से पढ़ लिया था। तो इससे फ़ायदा ये हुआ कि जब लास्ट ईयर जो प्रीलिम्स एग्जाम हुआ था 2022 का, उसके मैक्सिमम क्वेश्चन हिस्ट्री वाले उस लूसेंट में से थे। तो आप भी लूसेंट को जो Modern History और जो एंशिएंट हिस्ट्री है, सॉरी जो एंशिएंट हिस्ट्री और mediaeval हिस्ट्री है, उसकी प्रीलिम्स के लिए इसको प्रेफर कर सकते हो लूसेंट को। और लूसेंट में से करना क्या है कि उसकी सेलेक्टेड चीज़ पढ़नी है, जैसे एंशिएंट हिस्ट्री और mediaeval हिस्ट्री को मिला के लगभग मैक्सिमम उसमें से 30 से 35 पेज है, और 30 से 35 पेजों को हम अच्छे से 4-5 बार पढ़ लेंगे तो यहाँ से अगर 5 से 6 क्वेश्चन, अगर मान लो 5-6 क्वेश्चन आए तो उनमें से हम 4-5 क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं। फिर इतने ज़्यादा उसमें फैक्ट और ये सारी चीज़ दी हुई है, बस उनको याद करने के लिए बार बार उनको पढ़ना पड़ेगा, बार बार उनकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो ये हो गया कि हमारा जो एंशिएंट हिस्ट्री और mediaeval हिस्ट्री में हमें किस तरीके से। अब ऐसे ही जो Modern History है, Modern History में मैंने Spectrum, अब इसमें भी एक डाउट रहता कि Spectrum को पढ़े या फिर जो एक बुक आती है जो ओल्ड NCERT की रा, रामशरण रामशरण शर्मा की उस उस बुक को पढ़े, या फिर विपिन चंद्रा, सॉरी इसमें ओल्ड Modern History में आती है विपिन चंद्रा की, या विपिन चंद्रा को पढ़े या फिर Spectrum को पढ़े या फिर न्यू ओल्ड NCERT पढ़े। लेकिन मैंने एक चीज़ देखी है कि अगर Spectrum की बुक में लगभग हज़ार पेज है और Spectrum जब बनाई होगी जिस पर्सन ने भी, उसने NCERT है या फिर जो ओल्ड NCERT है उन विपिन चंद्रा वाली, उन सारी चीज़ों को पहले ही कवर किया होगा। तो उनमें फिर अगर हम फिर से NCERT को पढ़ेंगे या फिर जो विपिन चंद्रा है उसको पढ़ेंगे तो वो हमारा एक डुप्लीकेशन ऑफ एफर्ट होगा। तो सबसे अच्छा ये है कि आप Spectrum को एक बार अच्छे से पढ़ लो। Spectrum को अच्छे से पढ़ लेंगे तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी प्रीलिम्स की तैयारी तो होगी होगी, उसके साथ साथ जो Modern History वाले जो पार्ट है, गांधी जी वाला एरा है या फिर हमारा स्वतंत्रता संग्राम था, अंग्रेज़ों से पहले अंग्रेज़ों का बाद मुगल काल का पीरियड, वो इसमें काफ़ी अच्छे से कवर हो जाएगा। और जो Spectrum का जो नया वर्जन आया है उसमें पोस्ट इंडिपेंडेंट के बाद का भी जो इतिहास है वो दिया हुआ है, तो वो भी हमारा जो जीएस पेपर बने आज़ादी के बाद का जो हमारी हिस्ट्री रही है, जो जो अलग अलग आंदोलन रहे हैं, भारत की विदेश नीति किस तरीके से रही है, अलग अलग सुधार हुए हैं, भूमि सुधार, उन सब का भी इसमें दिया हुआ है, तो वो हमें अब फ़ायदा कर सकता है हमारी मेंस के लिए भी। अब आता है हम art and culture. Art and culture के लिए मैंने Nitin Singhaniya सर की बुक है, इस बुक को पढ़ा था, लेकिन जो बुक है लगभग 600-700 पेज की है। स्टूडेंटों के बीच में यह डाउट रहता है कि पूरी बुक को कैसे पढ़ेंगे, इतने सारे पेज है, इतने सारे फैक्ट याद करने वाली चीज़ है। लेकिन अगर हम जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को अच्छे से एनालिसिस करेंगे तो हमें ये चीज़ पता चलती है कि इसमें से जो 4-5 चैप्टर है उन्हीं को हमें पूरा पढ़ना अच्छे से। जैसे एक तो आर्किटेक्चर वाला है, उसके अलावा पेंटिंग्स है, या फिर जो जैन और बौद्ध धर्म से संबंधित जो चैप्टर है, तो ये कुछ चैप्टर ऐसे है कि जो हमें एक अच्छे से पढ़ने हैं थॉरली तरीके से। बाकी अगर हम और सारे चैप्टर्स देखें, जैसे वहाँ पर लोक नाटक है, लोक नृत्य है, लोक संगीत है, या फिर अलग अलग जगह के जो मेले और त्यौहार है, तो इन सब के बारे में वो डिटेल्स में नहीं पूछते। जनरली पूछते क्या है, यूपीएससी ऐसे जो चैप्टर है वहाँ पे या तो राज्य दे देगा और राज्य और इधर लिख देगा मेले, मेले है या फिर त्यौहार है या फिर जो नाटक है वो सब लिख देगा, और वो मैचिंग वाला क्वेश्चन पूछता है कि मान लो कि राज्य 1 2 3, इधर लिख दिया ए बी और सी, तो इसमें से कौन सा किससे मैच कर रहा है, तो ऐसे लिख देगा वो, तो इसमें से जैसे ये 10 मैच कर रहा है, इधर मैच कर रहा है, तो इस तरीके के क्वेश्चन इसमें से यूपीएससी जनरली पूछता है। तो ये राज्य वाला क्वेश्चन, तो इसमें जितने भी लोक नाटक, लोक नृत्य या लोक संगीत है, या फिर जो चित्रकला है, या फिर मेले त्यौहार और कट जितनी भी सारी चीज़ है, उन सारी चीज़ों को हमें डिटेल्स में नहीं पढ़ना, बस उनका ये देखना कि किस राज्य से संबंधित है। तो उसमें मैंने क्या किया था कि जैसे मान लो कि केरल राज्य से संबंधित अलग अलग चैप्टर में अलग अलग कुछ दिया है, तो अपने एक नोट्स बनाए केरल के। केरल की मैंने जितनी भी डिटेल्स थी वो सब एक पेज में लिख दी थी कि उसमें लगभग आ जाएगी, जैसे लोक नाटक अलग लिख दिए, उनके संगीत अलग लिख दिए, फिर मेले है, त्यौहार है, या फिर वहाँ पे और कोई नई तरीके की चीज़ है, तो उन सबको मैंने अलग तरीके से लिख दिया था। तो ये इस तरीके से हम जो आंसर है उसमें ये सारी चीज़ें पहले से शामिल कर सकते हैं। और इसी के साथ ही जो Art and Culture है, Art and Culture से काफ़ी सारे क्वेश्चन सब मेंस में भी पूछे जा रहे हैं, तो हम पीवाई क्यू क्वेश्चन से और जो मेंस का हमारा सिलेबस है उसको देख के Art and Culture को भी हम यहाँ से पूरा कर सकते हैं। अब आती है Economy. तो Economy के लिए मैंने जो Mrunal सर है, Mrunal सर के वीडियो देखे थे और इसके साथ साथ ही जो उनके नोट्स थे प्रीलिम्स के लिए ये पढ़ा था, तो उनके यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल है, तो यूट्यूब से मैंने सर के वीडियो देख लिए थे। और उसके साथ ही जो उनके नोट्स थे वो नोट्स मार्केट से लेके और उन नोट्सों को मैंने एक बार वीडियो देखे, बाद में उन नोट्सों को देख लिया था। और नोट्स में जैसे सर ने के द्वारा बिन ट्वेंटी और बिन ट्वेंटी टू इस तरीके के सीरीज निकालते हैं, जो उनके साइट्स है वह साइट से वो डाउनलोड कर ली और उनका पीडीएफ लेके उनका प्रिंट आउट निकलवा लिया और उसी तरीके से अपना वैल्यू एडिशन Economy के अंतर्गत मैंने कर लिया था।
ऐसे ही अगर हम Geography में देखें तो Geography में भी मैंने जो नई NCERT है, नई NCERT मैंने केवल यहीं पे NCERT पढ़ी थी छः से लेकर बारह तक स्टार्टिंग में पढ़ी, लेकिन बाद में फिर मैंने देखा कि ग्यारहवीं और जो बारहवीं की NCERT है वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके अलावा जो इकोनो जो क्योंकि मेरा बैकग्राउंड ह्यूमैनिटी का था नहीं, तो इसलिए कि Geography को समझने के लिए मैंने जो Mrunal सर के चैनल है यूट्यूब, वहाँ पे एक मैडम के द्वारा ये एक मैम ने जो Geography की काफ़ी सारी क्लास है, उन क्लासों में से जो जो मुझे लगा कि कौन कौन सी इसमें इंपॉर्टेंस है, जहाँ जहाँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था उनके मैंने वहाँ से वीडियो सारे देख लिए थे। तो ये इतना हो गया। उसके अलावा जो Environment है, Environment के लिए Quick Book मार्केट में मिलती है Hindi Medium में, तो वो बुक मैंने ले ली थी। इसके साथ ही Environment में सबसे इंपॉर्टेंट है कि Current Affairs. तो Current Affairs, जैसे Current Affairs अलग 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 तरीके से हम तैयार कर सकते हैं। कुछ हम डेली बेसिस पर तैयार कर सकते हैं, कुछ जो हमें मंथली बेसिस पर जो मैगजीन्स मिलती है उन मैगजीन्स में से हम पढ़ सकते हैं। और इसके साथ साथ ही हम जैसे एग्जाम से पहले जो 365 टाइप का जो कंपाइलेशन आता है उनको हमें रिवीजन के तौर पर उनका हम उपयोग कर सकते हैं। ऐसे ही जो Science and Technology था, Science and Technology में मैंने एक मार्केट में एक नोट्स नोट्स ले लिए थे इसके एक फ्रेंड्स के, तो नोट्स थे। और इसके साथ ही जो Science and Technology में मेन चीज़ है current affair. Current affair science में जो रिसेंट डेवलपमेंट है, नई नई टेक्नोलॉजी है जैसे एआई है, मशीन लर्निंग है, बिग डेटा है, ब्लॉकचेन्स है, और इसके साथ साथ जो आईटी है, स्पेस है, वहाँ पर जो न्यू टेक्नोलॉजी हो रही है, इसके साथ साथ न्यू इनोवेशंस हो रहे हैं। जैसे कोविड के बाद हमारे वैक्सीन्स में इनोवेशन हुए, जो सेल्स है, न्यूक्लियर एनर्जी है, तो इस तरीके के जो जो न्यू इनोवेशंस हुए वहाँ से जनरली यूपीएससी क्वेश्चंस पूछती है, तो वो हम Current Affairs से तय कर, वो तैयार कर सकते हैं। और जो बेसिक है वो आप किसी भी जो नोट से लेके तैयार कर सकते हो। तो ये हो गया कि बेसिक जो मेरी प्रीलिम्स के लिए क्या क्या बुक थी, और प्रीलिम्स के साथ साथ ये बुक थी, बाकी जो मेंस मेंस से रिलेटेड जो जो यहाँ पर टॉपिक मुझे मिले थे, जैसे लक्ष्मीकांत में आप संसद पढ़ोगे तो संसद में से क्वेश्चन पीटी के लिए भी पूछते हैं प्रीलिम्स में, और उधर क्वेश्चन मेंस के लिए पूछते हैं। तो उस तरीके से आप तैयार कर लो कि इससे आपका प्रीलिम्स भी तैयार हो जाए और फिर मेंस भी तैयार हो जाए। अब आती है, ये पूरा हो गया कि आपका जो प्रीलिम्स के लिए कौन कौन सी बुक थी। अब आता है हमारा Current Affairs. अब ये तो हो गया मेंस का, मेंस का आएगा। अब मेंस से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि Current Affairs, Current Affairs में आपको किस तरीके से तैयार करना है। ये फिर booklist हो गया और booklist में फिर आ गया Current Affairs. अब इसके बाद आ गया मेंस का। तो मेंस में आपको क्या करना है कि आप जैसे how to make your own notes from different sources, ये काफ़ी बड़ा चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आप अलग अलग सोर्सों से खुद का नोट्स किस तरीके के बना सकते हो। तो मैंने क्या देखा कि जब मैंने पहले दो अटैम्प्ट दिए थे तो उस टाइम तक मेरे पास खुद के नोट्स नहीं थे जो यूपीएससी ने सिलेबस डिफाइन किया उसके अकॉर्डिंग। लेकिन उसके बाद मार्केट जो हम हम देखेंगे कि बाजार में जाके भी उस तरीके का भी कोई मटेरियल नहीं है जिसके अंतर्गत काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हो, या फिर काफ़ी सारे जो बेस्ट प्रैक्टिस केस स्टडी इस तरीके से हो। प्रीलिम, प्रीलिम्स के बाद अब मेंस में हम किस तरीके से तैयार करना है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मेंस में जैसे खुद के हम नोट्स अलग अलग सोर्सों से किस तरीके से बनाएं। तो इस चीज़ के लिए हम अलग अलग जो सोर्स है वो मैंने जैसे क्योंकि मेंस के लिए काफ़ी ज़्यादा सिलेबस ऐसे है कि सिलेबस ऐसे है काफ़ी सारा जो यूपीएससी ने हमें सिलेबस प्रोवाइड किया उसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स ऐसे हैं कि जो जनरली हमारी जो बुक्स है स्टैंडर्ड बुक उसमें वो अवेलेबल नहीं है, तो उसके लिए हमें अलग अलग सोर्स है उनका सारा लेना पड़ता है। तो मैंने क्या किया था कि जो अलग अलग सोर्स थे, जैसे मान लो कि आपका दिया होगा representation of peoples act representation of people act 1950 and 1951, तो इसके लिए आप क्या करो कि इंटरनेट पे स्टेप से टैप करो और उसके बाद आप लिख दो यूपीएससी। तो इस तरीके से आप लिख दोगे तो आपको जो अलग अलग साइट्स है वहाँ अलग अलग साइट से जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट से संबंधित जो भी कंटेंट है और जो भी मटेरियल्स है, या फिर वो Current Affairs में किसी भी कारण से न्यूज में रहा हो या फिर उसका जो बेसिक है वो आपको अपने आप वहाँ पे शो हो जाएगा। तो मैं जैसे मुझे हिंदी में नोट्स बनाने थे तो मैंने क्या किया कि जो इंग्लिश का कंटेंट यहाँ से तैयार करके ये इनको मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैंने गूगल ट्रांसलेटर खोला, गूगल ट्रांसलेटर, और ट्रांसलेटर से मैंने गूगल ट्रांसलेटर में इसको मैंने पेस्ट किया और वहाँ से जो इंग्लिश में मुझे कंटेंट मिला उस इंग्लिश की कंटेंट को मैंने कॉपी करके जो इंग्लिश सॉरी इंग्लिश का किया, इंग्लिश से उसने हिंदी में ट्रा, ट्रांसलेट कर दिया और हिंदी वाले कंटेंट से मैंने अपने खुद के नोट्स बना लिए थे। तो इस तरीके से मेरे पास एक अच्छे नोट्स हो गए थे। तो मैंने जितने भी यूपीएससी ने काफ़ी सारी जो टर्म दी हुई है, जैसे अलग अलग टर्म्स है उनके पास, अगर मेरे पास खुद के नोट्स नहीं है तो मैंने उनके नोट्स बना लिए थे। इसके साथ साथ ही मैंने एक चीज़ और की थी जो अपने नोट्सों में, जो कि मैंने अपने जो खुद का टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे अपने जो नोट्स है वो शेयर किए गए हैं। तो उसमें मैंने क्या किया था कि क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मैंने काफ़ी सारे आंसर तैयार कर लिए थे। जैसे मान लो कि इंटीग्रिटी है तो इंटीग्रिटी के ऊपर सत्यनिष्ठता है, तो मैंने ऐसा टाइप किया कि सत्यनिष्ठता क्वेश्चन आंसर यूपीएससी। तो इसमें क्या हुआ कि जो PYQ previous year question paper आ गए जो अलग अलग साइट्स पे अवेलेबल थे और उनके सॉल्यूशन भी थे। उसके अलावा अलग अलग जगह पे जो पीवाई इंटीग्रिटी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे वो भी यहाँ पे आ गए। तो ऐसे इंटीग्रिटी के मेरे पास लगभग चार से पाँच क्वेश्चंस हो गए। तो मैंने चार से पाँच क्वेश्चन अगर इंग्लिश में थे तो उनको वही मैंने गूगल ट्रांसलेटर से हिंदी में कन्वर्ट कर लिया और अपने खुद के नोट्स बना लिए। तो उससे मेरे पास एक फ़ायदा ये हुआ कि एक तो मेरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के नोट्स तैयार हो गए, दूसरा मेरे पास ऐसे क्वेश्चन तैयार हो गए, और इससे एक फ़ायदा मुझे हुआ कि यहाँ पे मुझे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिल गए, एग्जाम्पल्स मिल गए, बहुत सारी केस स्टडी मिल गई, बहुत सारे बेस्ट प्रैक्टिस मिल गए, इंट्रोडक्शन मुझे मिल गया, किस तरीके से मुझे कंक्लूजन करना है, ये सारी चीज़ भी मुझे किस तरीके से कंक्लूजन लिखना है, ये सारी चीज़ भी मुझे यहाँ से मिल गई थी। इसके साथ ही इसमें जैसे किस तरीके से मुझे कंक्लूजन लिखना है वो सब चीज़ भी यहाँ से मुझे मिल गई थी। तो और इसके साथ ही यहाँ से जैसे आंसर को काफ़ी बार हमें दिक्कत ये होती है कि क्वेश्चन पढ़ने के बाद हमें यही समझ में नहीं आता कि इसको लिखना कैसे है, तो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट से मुझे ये भी चीज़ की फ़ायदा हुई। और इसमें आपको इतना बड़े नोट्स भी नहीं लिखने, जैसे मैंने ये नोट्स बना लिए थे, उसके बाद मैंने शॉर्ट शॉर्ट फॉर्मेट में एक छोटे छोटे और कुछ नोट्स बना लिए थे जहाँ से मुझे ये सब मिल गया था। जैसे मान लो कि एक लैंडस्लाइड है, लैंडस्लाइड भूस्खलन, तो भूस्खलन का जैसे भूस्खलन का टॉपिक कहाँ पे हमारा जी एस वन में भी है ये, और जी एस थ्री में भी इसका पूछ लेते हैं। जैसे इन बार वहाँ पर Geography में पूछ लेते हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट में भी इसका क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो मैंने इसका नोट्स शॉर्ट में तैयार कर लिए थे कि जैसे एन डी एम है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, इसका डेटा का यूज करूंगा कि भारत के कितने परसेंट एरिया पर लैंडस्लाइड आते हैं। ये दूसरा इस टाइप का हो गया। तीसरा इस टाइप का रिसेंट एग्जाम्पल्स, तो एग्जाम्पल जैसे इंडिया का ऐसे मैप बनाया और जैसे भी आप इंडिया का मैप बना लो और मैप में आप दिखा दो कि इंडिया के मैप में किस किस तरीके से यहाँ पे रिसेंट में कहाँ कहाँ पे लैंडस्लाइड हुए हैं। इसके साथ ही यहाँ पे बेस्ट प्रैक्टिस आप लिख लो, क्या क्या इसके कारण से रहे थे, कारण एक पेज में ही, कारण कारण में कौन से प्राकृतिक कारण है, कौन से इसके मानवीय कारण है, ये आपने लिख लिए एक पेज में, मानवीय कारण हो गए। उसके अलावा सरकार सरकार ने इसके लिए क्या प्रयास किए, शॉर्ट में लिख लो। उसके अलावा वर्तमान में क्या चुनौतियां है, वो सारी चीज़ लिख लो और एक कंक्लूजन तैयार कर लो। क्योंकि ज़्यादातर जो मैक्सिमम आपदा के क्वेश्चन है उसमें हम क्वेश्चन को एक सेंडाई फ्रेमवर्क के साथ या फिर वर्तमान में सरकार ने उसके लिए कोई रणनीति बनाई होगी उस तरीके से हम उनको दिखा सकते हैं। तो ये हो गया कि हमें मेंस में किस तरीके से अलग अलग सोर्सों से हम खुद के नोट्स बना सकते हैं। इसके ये वो एक चीज़ ये हो गई। और मेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि हमने जो प्रीलिम्स के लिए जो मैं बुक बताया था कि प्रीलिम्स के लिए हमें ये बुक पढ़नी है, तो वो तो हमें मेंस के लिए उसी तरीके से पढ़नी है कि उनके साथ हमारी प्रीलिम्स भी कवर हो जाए और मेंस के टॉपिक भी कवर हो जाए, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो प्रीलिम्स में भी है और मेंस में भी है। तो इस तरीके से ये मेरी पूरी booklist थी कि कैसे कैसे हम प्रीलिम्स के साथ साथ जो मेंस है उस मेंस को भी हम तैयार कर सकते हैं।